सबी का हारतिक स्वागत है अपनी यूटूब चैनल के उपर गामिन काल में गाय की बहुत केर हमें लेनी चाहिए ताकि गाय का बच्चा सही सलामत रहे और गाय को भी सही सलामत हम रख साके कभी कभी जो बच्चा है वो गाय के पेट में गूमता है तो वो मुमेंट हमें चेक करनी है कि इस साइड से या पीछी साइड से पेट के नीचे यह दी बच्चे का कुछ मुमेंट दिखाई देता है उसके साथ साथ गामिन काल में हमें सही चारा और आटा दाना का एज़ेस् ताकि गाय का जो गाम इनकाल है वो अच्छा जा सके उसके साथ साथ हर दिन मोमेंट चेक करने हैं बच्चे की दूसरी चीज एक और गाय को जो दूसरी जो हमारे गाय है नंदी है उनसे दूर रखना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा क्योंकि वो दूसरे नंदी या गाय यदि गाय को मारेंगे तो फिर बच्चे के उपर उसका असर होगा या बच्चा उसमें मर भी सकता है इसलिए हमें उन गाय और एनी गाविन गाय को जुन से दूर रखना चाहिए उसके साथ साथ आप यदि गोशाला में गाय को रख रहे है और गाय वहाँ पे कम मात्रा में हरा चारा खाती है उसके साथ-साथ वह वहाँ पर एक जगा पर ही बांदी है तो हो सके तो वहाँ पर बास और नीम के पत्ते अवलेबल करवाए ताकि गाई का जो डिलिवरी है वो अच्छा जा सके यह सब केर आप यह दी गाई की समय पर लेते हैं तो गाई का जो डिलिवरी है वो अच्छा हो और सही समय पर गाय का डिलिवरी होगा बच्चा भी स्वस्त होगा गाय भी अच्छा दूद देगी थैंक यू पर वाचिंग दिस वीडियो